ट्यूब लाइट की असफलता के बाद अपनी अगली फिल्म टाइगर जिन्दा है को लेकर सल्मान खान काफी सचेत हो गए हैं कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि सल्मान फिल्म की मार्केटिंग को लेकर काफी बदलाव करने वाले हैं सल्मान फिल्म प्रमोशन में कोई कसर नहीं नहीं छोड़ना चाहते सूत्रों की माने तो ट्यूब ब्लाइट की काफी कम प्रमोशन की गई थी और सल्मान इसे ही फिल्म के फ्लॉप होने का कारण मानते हैं बहरहाल इतना ही नहीं बलकि सलमान खान मारकेटिंग के साथ साथ एडिटिंग में भी हाथ आज माने वाले हैं जी हाँ सूत्रों के अनुसार अब जबकि फिल्म की शूटिंग खत्म होने को है सलमान खुद एडिटिंग सुपरवाइज कर रहे है दरसल ट्यूब बलाइट के दोरान सलमान कबीर की कई बातों से सहमत नहीं थे लेकिन उन्होंने डाइरेक्टर की बात मानी जिसका नतीजा सभी ने देखा लेहाजा इस बार सलमान फिल्म में अपना इंपुट भी देना चाहते हैं सलमान खान एक्शन अवतार ट्यूब बलाइट में गांधी जी के आदशों पर चलने के बाद दबंग खान वापस अपने एक्शन अवतार में नजर आएंगे जिसमें फैंस उन्हें सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं सलमान कैटरीना की जोडी सलमान कैटरीना को साथ में देखने के लिए फैंस क्रेजी है इस से पहले भी इस जोडी ने एक्था टाइगर जैसी एक्शन फिल्म दी है सुपर हिट फिल्म की सीखवल कहीं न कहीं टाइगर जिन्दा है को अपनी पहली फिल्म एक था टाइगर की सफलता का फायदा जरूर मिलेगा खासकर ओपनिंग डे पर क्रिस्मस का फायदा फिल्म क्रिस्मस पर सोलो रिलीज होगी लिहाजा फिल्म के पास कमाने के लिए काफी समय है हाला कि क्यूब लाइट भी ईद पर रिलीज हुई लेकिन कृस्मस की छुटिया फिल्म के लिए कई मायने में बेहतर मानी जाती है एक्शन फिल्म टाइगर जिन्दा है में काफी जबरदस्त एक्शन सीन्स डालेड आ रहे हैं जिसके लिए हॉलिवोड एक्शन डाइरेक्टर्स को लाया गया है और एक्शन फिल्मों के दर्शक वर्ग को यह जरूर अच्छा लगेगा